हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे अलमांडा अलमांडा प्लांट के बारे में। इस प्लांट का नाम है अलमांडा, जो कि बहुत ही खूबसूरत लगता है और इसके फूल के साइज़ देखिए, काफ़ी बड़ी फूल के साइज़ है। और तो इस प्लांट की केयर कैसी करनी है और इसमें हमको किस तरह से फ्लावरिंग लेना चाहिए और किस मौसम में खाद देना चाहिए और इसी सब के बारे में आज बात करेंगे। और किस मौसम में इसमें फ्लावरिंग ज़्यादा होती है और इसकी ग्रोथ कब स्टार्ट होता है। तो आज अलमांडा प्लांट के बारे में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। तो देखिए, ये मेरा अलमांडा का प्लांट है और ये वाला जो प्लांट है, ये कम से कम इसको सेमी बेल या सेमी वाइन कहते हैं और इसकी हाइट पाँच या छः फीट की रहती है। और इसमें तीन वैरायटी आती है। एक इसको सेमी बेल या सेमी वाइन वाली वैरायटी कहते हैं। इसकी हाइट पाँच से छः फीट रहती है और फ्लावरिंग बहुत अच्छा करता है। फूल की साइज़ भी काफ़ी बड़ा रहता है। तो मेरे पास दो प्लांट है, एक एक येलो, एक ये रेड वाला और इसमें एक बेल वाली वैरायटी आती है। आप उसको चाहे तो गमले में भी लगा सकते हैं या तो फिर ज़मीन में भी लगा सकते हैं या किसी रेलिंग पे चढ़ा सकते हैं। तो बेल वाली वैरायटी भी बहुत अच्छी रहती है और इसमें एक बुश वाली वैरायटी आती है, डुआ, जिसको डुआफ वाली वैरायटी कहते हैं। और वो वैरायटी काफ़ी घना रहता है, पौधा बहुत छोटा रहता है लेकिन फूल बहुत ज़्यादा आता है और फूल की साइज़ इस वाले प्लांट से उसमें थोड़ा छोटा फूल के साइज़ रहता है। लेकिन बुश वाली वैरायटी जो रहता है उसमें भर भर के फूल आते हैं, पूरा चारों तरफ फूलों से वो भर जाता है। तो वैरायटी वो भी अच्छा है। बुश वाली वैरायटी ज़्यादा फूल लेना है तो बुश वाली वैरायटी सबसे अच्छा रहता है। तो तो इसमें तीन वैरायटी हो गया है। कलर आप देख सकते हैं, रेड वाला कलर बहुत ही प्यारा लगता है और येलो वाला भी बहुत ही अच्छा लगता है। और ये इसके अलावा आप इसका जो ग्रोथ का सीज़न रहता है, गर्मी में इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाता है, कम से कम मार्च अप्रैल में इसकी ग्रोथ का स्टार्ट हो जाता है। और ठंडी के मौसम में ये डोरमेंसी में रहता है, उस वक्त ये अपनी पत्तियों को गिरा देता है और सिर्फ टहनी यहाँ बचती है। तो उस वक्त आप इसको सूखा समझ के उखाड़ के फेंके नहीं, इसको आप बिल्कुल वैसे ही छोड़ दें। जैसे ही मार्च अप्रैल का महीना आता है इसमें ग्रोथ स्टार्ट हो जाता है।
और मई जून तक, मई जून में इसमें स्टार्टिंग होने लगती है, फूल आने लगता है। और जैसे रेनी सीज़न का मौसम आता है तो इसमें खूब अच्छे से फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाता है और हर ब्रांच पे कलियाँ स्टार्ट हो जाती हैं और फूल भी आने लगते हैं। मेरे देख लिए हर टहनी पे कली बना हुआ है और फूल भी आया हुआ है। और ये बहुत ऊंचाई पे चला जाता है, पाँच से छः फीट की इसकी लंबाई हो गई है। आप देख सकते हैं हर टहनी पे कलियाँ बनी हुई हैं और फूल भी अच्छे तरीके से आया है। तो रेनी सीज़न में इसकी फ्लावरिंग बहुत अच्छे से हो जाता है। गर्मी से ज़्यादा रेनी सीज़न में इसकी फ्लावरिंग होती है। तो किस मौसम में इसमें खाद देना है तो अभी आप सितंबर का महीना चल रहा है, आप इसमें खाद दे सकते हैं। और एक बार आप फरवरी में आप इसको खाद दे दीजिए, जब इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो तब आप खाद दीजिए। और एक बार आप सितंबर के महीने में आप इसको खाद दे सकते हैं। और बीच बीच में दस से या पंद्रह दिन में आप इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र बराबर देते रहें। चाहे बनाना पील का लिक्विड फर्टिलाइज़र बना के दे सकते हैं, या तो फिर वर्मिंग कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट, किसी भी चीज़ का आप लिक्विड फर्टिलाइज़र बना के दे सकते हैं। तो मैंने इसमें क्या क्या खाद मैंने दिया है और आज मैं आज मैं इसको फर्टिलाइज़र करने वाली हूँ। तो मैंने क्या, मैं क्या इसमें खाद तो मैंने अपने प्लांट को मैं खाद किस तरह देती हूँ तो आज मैं अपने प्लांट में फर्टिलाइज़र करने वाली हूँ और मैं क्या क्या खाद इसको देती हूँ वो मैं आज दिखाऊँगी। और इसके अलावा आप इसके अगर नर्सरी से परचेज़ करके ला रहे हैं तो इसकी मिट्टी आप बिल्कुल वेल ड्रेन बनाइए। एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा खाद, एक हिस्सा सैंड मिलाकर इसकी मिट्टी हल्की और पुरस बनाइए। उसी मिट्टी में आप इसको लगाइए और ताकि उसमें पानी रुके नहीं, पानी ड्रेन हो जाए। और आप इसको कम से कम इसको बड़ा गमला दीजिए, चौदह से बारह से लेकर चौदह इंच तक गमले आप इसको दे सकते हैं, क्योंकि ये प्लांट बड़ा होता है और परमानेंट प्लांट है। इसको छोटा पॉट इसको आप देंगे तो बार-बार इसको रिपोर्टिंग करना पड़ेगा, तो इससे अच्छा है आप इसको पहले ही इसको बड़ा गमला दे दीजिए तो ठीक रहता है। तो और पानी की बात करते हैं तो दोस्तों पानी आप इसको जो है कि जब ऊपर की लेयर सूख जाए तभी आप इसमें पानी दीजिए। आप इसकी मिट्टी को बिल्कुल गीला ना रखें, अगर मिट्टी गीला रखेंगे तो इसमें फंगस लगने का डर रहता है। तो पानी आप चेक करके दें, बहुत ज़्यादा इसमें पानी नहीं देना है। और धूप में आप इसको पूरे दिन भर की धूप में भी रख सकते हैं। और अगर आपके पास कोई ऐसी जगह हो जहाँ अगर सिर्फ चार से पाँच घंटे की धूप आती हो तो भी इसके लिए ठीक है, लेकिन इसको जो है कि सेमी शेड एरिया में नहीं रखना है। अगर सेमी शेड एरिया में रखेंगे तो ये फ्लावरिंग नहीं करता है, क्योंकि ये गर्मी पसंद पौधा है, इसको धूप काफ़ी पसंद है और धूप में भी अच्छे से अपनी ग्रोथ करता है। और इस वजह से इसको पूरे दिन भर की धूप में रखेंगे तो भी बहुत अच्छे से ये ग्रोथ पे रहता है, अच्छी फ्लावरिंग करता है।
तो मैंने क्या क्या खाद दिया है, चलिए दिखाती हूँ। तो सबसे पहले आप अपने गमले की गुड़ाई कर लीजिए। इस तरह से आप मिट्टी की गुड़ाई कर लेंगे तो मिट्टी हल्की हो जाएगी, क्योंकि ये रेनी सीज़न में जो कि बारिश पड़ते पड़ते मिट्टी बिल्कुल सख्त हो जाती है। तो गुड़ाई करने से मिट्टी हल्की हो जाती है और इस तरह से आप अपनी मिट्टी को गुड़ाई करने के बाद मिट्टी को हल्का कर लीजिए। आप देख रहे हैं मेरी मिट्टी कितनी हल्की और पोरस है, एकदम भुरभुरी है। और इसी तरह से दूसरे गमले की हम ऐसे गुड़ाई कर लेंगे, क्योंकि पानी पड़ते पड़ते जो मिट्टी सख्त हो जाती है, ऊपर जो है कि काई का परत जम जाता है। आप आप जो ग्रीन ग्रीन देखे हैं वो काई रहता है। तो हर 10 से 15 दिन में अपने गमले की गुड़ाई कर ज़रूर कर दीजिए। गुड़ाई करने से क्या होता है कि रूट्स को हवा लगता है और मिट्टी भी हल्की रहती है, तो प्लांट की गुड़ाई ज़रूर कर देना चाहिए। और इसके अलावा देखिए मैंने यहाँ पे दो मुट्ठी वर्मिंग कंपोस्ट लिया है। आप कोई भी कंपोस्ट ले सकते हैं, काउडन कंपोस्ट है, वर्मिंग कंपोस्ट है, या तो फिर लीफ कंपोस्ट, जो आपके पास अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। इसके अलावा हमने बोन मील लिया है, बारह इंच गमला है तो दो चम्मच हमने बोन मील लिया है। बोन मील पौधों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है क्योंकि इसमें फास्फोरस की मात्रा ज़्यादा रहती है और रूट्स को ज़्यादा मजबूत दे, मजबूती देता है। और ये हमने आधा चम्मच पोटास लिया है, म्यूरेट ऑफ पोटास। ये इससे जो है कि इसे फूल ज़्यादा आते हैं। और यहाँ पे हमने बारह इंच के गमले के हिसाब से पंद्रह से बीस दाने डीएपी लिया है। और इसके अलावा हमने एक चम्मच नीम की खली लिया है। नीम की खली दोस्तों बहुत ज़रूरी रहता है क्योंकि रेनी का रेनी सीजन चल रहा है, तो मिट्टी में किसी चीज़ का कोई अटैक हो, कीटाणु का अटैक हो या फंगस का अटैक हो, तो नीम की खली से वो ख़त्म हो जाता है। तो अभी आप अपने प्लांट में नीम की खली ज़रूर ऐड करिए। और या तो आप 10 से 15 दिन में आप फंगीसाइड का स्प्रे भी कर सकते हैं, या पानी में कोई फंजीसाइड मिलाकर आप पानी में मिट्टी में मिला सकते हैं ताकि किसी चीज़ के कोई इंसेक्ट का अटैक ना हो। तो इस तरह से हमने चार चीज़ लिया है, बोन मील, नीम की खली, पोटास और वर्मिंग कंपोस्ट। ये चार चीज़ हमने अपने प्लांट को खाद दिया है। और इसके अलावा आप एन पी की N P K nineteen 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 भी दे सकते हैं, या तो फिर पानी में घोल मिला के दे सकते हैं। और ये हमने एक चम्मच एप्सम साल्ट लिया है। एप्सम साल्ट पौधों के लिए बहुत ही अच्छा रहता है, पौधों में ग्रीनरी बनी रहती है और पौधा घना मजबूत होता है।
और इसके अलावा आप सी बीड लिक्विड भी दे सकते हैं। सी बीड लिक्विड आप एक लीटर पानी में एक चम्मच मिलाकर सी बीड लिक्विड फर्टिलाइज़र बना के आप इसको दे सकते हैं। आप ज़रूरी नहीं है कि हर खाद तुरंत तुरंत दें, आप 10 से 15 दिन गैपिंग करके लिक्विड फर्टिलाइज़र सी बीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र भी दे सकते हैं और आप इस तरह से ड्राई खाद भी दे सकते हैं जैसे मैं दे रही हूँ। तो जिस तरह से मैंने अपने पहले वाले प्लांट को दिया था उसी सेम उसी तरह इस वाले प्लांट को मैं खाद दे रही हूँ। तो इसी तरह से आपके पास जितने भी प्लांट हो अलमांडा का, तो इस समय आप अपने प्लांट को खाद दे सकते हैं। बोन मील, पोटास और नीम की खली, वर्मिंग कंपोस्ट, हमने ये चार चीज़ लिया है और एप्सम साल्ट। बस इतना ही आपको अपने प्लांट को खाद देना है। और फिर 10 से 15 दिन के बाद आप एन पी के भी दे सकते हैं। इसके अलावा आप खाद देने के बाद अपने प्लांट में पानी ज़रूर दे दीजिए। अगर आपकी मिट्टी में थोड़ा नमी है तो पानी आप दूसरे दिन दीजिए, लेकिन जैसे मेरी मिट्टी है, अगर इस तरह से आपकी मिट्टी में हल्की हल्की नमी है तो आप पानी दे सकते हैं। तो आप इस तरह से आप अपने गमले में पानी दे दीजिए। तो इस तरह से हमने अपने प्लांट को खाद दे दिया है। तो आपके, आप भी अपने अलमांडा प्लांट के अलावा इस समय और भी प्लांट में आप खाद दे सकते हैं, क्योंकि यही समय है खाद देने का। इंडोर प्लांट में भी आप खाद दे सकते हैं। तो तो फ्रेंड्स इस तरह भी आ, इस तरह से आप अपने प्लांट की केयर करिए। जैसे मैंने बताया तो आपके प्लांट में अच्छी फ्लावरिंग होगा, अच्छे से उसमें फूल आएंगे। और आप फरवरी मार्च में उसको प्रूनिंग कर सकते हैं। प्रूनिंग करने से क्या होता है कि प्लांट जो है कि घना हो जाता है, हर ब्रांच में कलियां आती हैं, उसे ज़्यादा से ज़्यादा फूल आते हैं। तो इसी तरह से आपको केयर करना है। तो दोस्तों बस मुझे उम्मीद है कि अलमांडा प्लांट के बारे में मैंने जानकारी दे दिया है। तो इसी तरह से आप भी अपने प्लांट की केयर करिए। इस समय आप खाद दे दीजिए और हर 10 से 15 दिन में ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र देना चाहते हैं तो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र दे दीजिए। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। Thank you very much.